क्यों ना एम एस एक्सेल में अब फॉर्मेटिंग स्टार्ट की जाए, डाटा की अंडरस्टैंडेबिलिटी और डाटा की रीडेबिलिटी को इंक्रीज़ किया जाए, ताकि हमें अपनी फाइल को पढ़ने में और देखने में ज़्यादा दिक्कत ना हो, समझने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। फॉर्मेटिंग इसी चीज़ में तो हमारी मदद करती है। आज मैं आपको फॉर्मेटिंग की कुछ फीचर्स बताऊंगा, जैसे डाटा को बोल्ड करना, इटैलिक करना, Underline करना, फॉन्ट के कलर को चेंज करना, ये सब चीज़ें, फॉन्ट के साइज़ को इंक्रीज़ करना, डिक्रीज़ करना, जितना हो सकेगा आज के लेक्चर में हम सीखेंगे। वैसे तो फॉर्मेटिंग की बहुत ऑप्शंस हैं, इन सभी ऑप्शंस पर हम एक एक करके बात करेंगे और फॉर्मेटिंग के कुछ एक लेक्चर्स हम लगातार अब लगाएंगे। ठीक है जी, तो वेलकम टू स्किलशाला। ठीक है, और मैं हूं Sahil Sharma. आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अभी आपके सामने एम एस एक्सेल की एक फाइल ऑलरेडी ओपन है। ये जो लेक्चर मैं आज का लगाने जा रहा हूँ बहुत बेसिक लेक्चर है, बहुत आराम से समझिएगा। डेटा की फॉर्मेटिंग कैसे की जा सकती है। सबसे पहले तो फॉर्मेटिंग में कवर क्या क्या चीज़ें होती हैं। ये पूरा फॉन्ट ग्रुप फॉन्ट्स की फॉर्मेटिंग के लिए है। आपको शीट के ऊपर का कलर चेंज करना है, फॉन्ट का कलर चेंज करना है, फॉन्ट को लिखने का स्टाइल चेंज करना है, फॉन्ट के साइज़ को इंक्रीज़ करना है, डिक्रीज़ करना है, ये अलाइनमेंट के लिए है। आपको फॉन्ट लेफ्ट साइड पे रखना है, राइट साइड पे रखना है, सेंटर में रखना है, टॉप पे रखना है, बॉटम पे रखना है, मिडल पे रखना है, सेल को मर्ज करना है। ये नंबर फॉर्मेटिंग के लिए है, ये अलग अलग स्टाइल्स के लिए है, ये नए किसी सेल को डिलीट करना है, इंसर्ट करना है, सेल की हाइट को चेंज करना है, विड्थ को चेंज करना है। तो कुल मिला के ये सब फॉर्मेटिंग में काम आती हैं चीज़ें। बॉर्डर लगाना है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें फॉर्मेटिंग है। इससे हमारी जो शीट है उसकी रीडेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, शीट देखने में अच्छी लगती है। अभी ये शीट हमें थोड़ी सी डल लग रही है, जैसे जैसे मैं इसकी फॉर्मेटिंग करूंगा आपको ये शीट अच्छी लगने लगेगी और इसकी रीडेबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी। ठीक है जी, तो आज बोल्ड Italic Underline को समझते हैं, लेकिन उससे पहले बोल्ड Italic Underline ही सिर्फ फॉर्मेटिंग में कवर नहीं होते, फॉर्मेटिंग में तो बहुत कुछ कवर होता है। तो सबसे पहले हमें ये समझना चाहिए कि हम फॉर्मेटिंग कर कैसे कैसे सकते हैं। पहला मेथड तो ये है कि ये रिबन आपके सामने है, इसके ऊपर ऑप्शंस हैं, आप यहाँ से उसको असेस कर लें। दूसरा मेथड क्या है? दूसरा मेथड ये है कि जिन भी सेल्स के ऊपर या जिन भी रेंजेस के ऊपर आपको फॉर्मेटिंग करनी है आप उनको सिलेक्ट कर लें। जैसे मुझे इनके ऊपर करनी है सपोज, तो मैं इनको सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ। जब हम राइट क्लिक करते हैं ना डाटा को सिलेक्ट करने के बाद, तो दो चीज़ें ओपन होती हैं। एक तो ये जो शॉर्टकट मेन्यू आप देख रहे हैं ये ओपन होता है, और इसके साथ ही ऊपर ये देखिए ये क्या है, ये है मिनी टूल बार। ये मिनी टूल बार आता है। मिनी टूल बार में क्या है, ये देखिए फॉन्ट का जो फेस है वो यहाँ पे हम देख रहे हैं, फॉन्ट का साइज यहाँ से, फॉन्ट को इंक्रीज यहाँ से, डिक्रीज यहाँ से, फिल कलर यहाँ से। ये कौन सी ऑप्शंस हैं? ये डाटा की फॉर्मेटिंग की तो ऑप्शंस हैं, लेकिन गिनी चुनी ऑप्शंस हैं जो ज़्यादा यूज़ होती हैं। जैसे अलाइनमेंट में इसने सिर्फ इस सेंटर को यहाँ पर चुना है, जो ज़्यादा यूज़ होती हैं उनको इसने चुन लिया। आप इसका इस्तेमाल यहाँ से भी कर सकते हैं। ठीक है जी, चलो तीसरा मेथड क्या है।
जो थर्ड मेथड है जहां से हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, देखिए कई बार ऐसा होता है कि सारी की सारी ऑप्शंस ना फॉन्ट के ऊपर जो जो भी कुछ किया जा सकता है वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं होती। अलाइनमेंट की सारी की सारी ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल नहीं होती, कई बार ऐसा होता है। तो अगर ऐसा है तो फिर हमें वो मिलेंगी कहाँ से? मैंने आपको पहले भी बताया था, वो इस पर क्लिक करके आपको मिल जाएंगी। अब इस पर क्लिक कर, या तो आप इस पर क्लिक करें, पहले मैं इस पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा है फॉर्मेट सेल्स। ये क्या लिखा है, ये फॉन्ट का फेस है, टाइप फेस है, यहाँ से इसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ये फॉन्ट के स्टाइल है, ये फॉन्ट का साइज़ है और कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी है जिसे हम आने वाले समय में करेंगे। ये देखिए कलर्स है, कलर को चेंज करने के लिए तो मैं यहाँ को पेज को कैंसिल कर देता हूँ। नंबर फॉर्मेटिंग के लिए नंबर पर क्लिक कर सकते हैं, अलाइनमेंट के लिए यहाँ पर आ सकते हैं, बॉर्डर के लिए यहाँ पर आ सकते हैं, फिल कलर के लिए यहाँ पर आ सकते हैं, प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर आ सकते हैं। तो ये देखिए सारी ऑप्शंस इसके अंदर हैं। अब इसको ओपन करने का एक और मेथड है, कंट्रोल और वन को इकट्ठा प्रेस करें। जैसे ही आप कंट्रोल और वन को इकट्ठा प्रेस करेंगे तो ये देखिए ये आपके सामने पूरा का पूरा फिर वही बॉक्स आ चुका है। आपको याद होगा कि मैंने डायलॉग बॉक्सेस के ऊपर एक लेक्चर लगाया था आपका, और उसमें मैंने इस डायलॉग बॉक्स को यूज़ करने का थ्रू कंप्यूटर शॉर्टकट मेथड्स वो भी बताया था, आप उसको भी ज़रूर देखें। इस बॉक्स को इस्तेमाल करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो चलिए ये इसको जो है सेकंड मेथड ये है इसको ओपन करने का। पहला मेथड ये है कि इस पर क्लिक करें, दूसरा मेथड ये है कि कंट्रोल और वन को प्रेस करें, तीसरा मेथड क्या है, तीसरा मेथड ये है कि कंट्रोल शिफ्ट और एफ को प्रेस करें। खुद ही बता रहा है ये, कंट्रोल शिफ्ट और एफ को प्रेस करें तो भी ओपन हो जाएगा। अब और क्या मेथड हो सकता है इसको ओपन करने का? इसको ओपन करने का जो एक और मेथड है, जो भी यहाँ पर आपको कोई ड्रॉप ड्रॉप डाउन लिस्ट दिख रही है, उसमें जब आप मोर कमांड्स में जाएंगे तब ये आपको मिल जाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो ये देखिए यहाँ पर मोर बॉर्डर्स लिखा है, यहाँ पे क्लिक करके देखते हैं, ये देखिए फॉर्मेट सेल्स का बॉक्स मेरे सामने आ चुका है। तो ये कुछ मेथड्स हैं जिससे आप फॉर्मेट सेल्स को ओपन कर सकते हैं। एक मेथड और भी है, याद आ गया मुझे, यहाँ पे राइट क्लिक करें, राइट क्लिक करने पर ये फॉर्मेट सेल्स लिखा हुआ है, आप यहाँ पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि वही सेम बॉक्स फिर से ओपन हो चुका है। आपको सारे तरीके पता होने चाहिए कि फॉर्मेटिंग हम कर कहाँ कहाँ से सकते हैं। तो चलिए अपने लेक्चर पर उसी टॉपिक पर वापस आते हैं जिसके बारे में आज मैंने बात करनी है। वो क्या है कि जब भी आप एम एस एक्सेल की फाइल को ओपन करते हैं ना, जो इन फॉन्ट का फेस होता है, फेस का मतलब है टाइप फेस, देखने में कैसा लग रहा है ये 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 जो चीज़ होती है ना, इसको आपको चुनना पड़ता है। और M S Excel by default आपको जो फॉन्ट दिखाता है वो होता है कैलिब्री फॉन्ट। ये देखिए जब आप एम एस एक्सेल की शीट को ओपन करेंगे ना तो आपको कैलिब्री फॉन्ट दिखाई देता है। तो ये जो फॉन्ट आप देख रहे हैं ये कैलिब्री फॉन्ट है और बाय डिफॉल्ट इसका साइज 11 रहता है। देखिए कैलिब्री फॉन्ट, ये जो सेल होता है, ये जो सेल है इसमें इसका जो आ, क्या उसको बोलते हैं, रो की हाइट होती है ना, वो 15 होती है। कितनी होती है? 15 पॉइंट्स होती है। और ये क्या है, ये 11 है। साइज इसका 11 रखा जाता है ताकि डेटा जो है वो इसके अंदर पूरा आ जाए। लेकिन अगर डेटा आपका ज़्यादा है फिर तो वो राइट साइड की तरफ जाएगा ही, ठीक है। तो अभी मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये जो है इसका फाइव इलेवन पॉइंट्स बाय डिफ़ॉल्ट होता है, ये कैलिब्री फॉन्ट जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट होता है। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, मान लीजिए मैं नेम का ही चेंज करना चाहता हूँ, नेम्स का, मैं नेम्स का चेंज करना चाहता हूँ, जिसका चेंज करना है उसको सिलेक्ट तो आपको करना ही पड़ेगा। मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद सारी शीट का ही चेंज करते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। कंट्रोल ए करता हूँ और यहाँ से ये देखिए कितने सारे फॉन्ट फेसेस हमारे पास हैं। ये देखिए कितने सारे और कितने बढ़िया फॉन्ट फेसेस जो हैं वो हमारे सामने हैं। मैं इनमें से कोई अच्छा सा फॉन्ट फेस ले लेता हूँ। वैसे तो टाइम्स न्यू रोमन, एरियल, ठीक है, तो एरियल, एरियल ब्लैक, ठीक है, ये कुछ कॉमन है जिनका हम बार बार इस्तेमाल करते हैं। मैं तो टाइम्स न्यू रोमन का बहुत इस्तेमाल करता हूँ। टाइम्स न्यू रोमन लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे, अब ये डेटा आपका टाइम्स न्यू रोमन में हो चुका है, ठीक है। तो कंट्रोल ए करें, इसको सिलेक्ट कर लें फिर से। अब इसके साइज़ को चेंज करें ज़रा। साइज़ को चेंज करते वक्त ना एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, मैं आपको इसका साइज़ चेंज करके सिर्फ एक ही का साइज़ चेंज करके पहले दिखाता हूँ। मान लीजिए आपको इसका साइज़ चेंज करना है तो यहाँ पर आएँ, यहाँ पर इसको 12 कर दें। 12 करने के बाद अब आप इसको 14 कर दें। 14 करने के बाद अब आप इसको 16 कर दें। 16 करने के बाद आप इसको 18 कर दें। आप कुछ नोट कर रहे हैं क्या हो रहा है? जैसे जैसे मैं फॉन्ट का साइज़ इंक्रीज कर रहा हूँ ना, वैसे वैसे रो की हाइट भी इंक्रीज हो रही है, कॉलम की विड्थ नहीं इंक्रीज हो रही। करके देखें ज़रा, ये देखिए गोलू तो बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है क्योंकि क्योंकि हाइट जो है वो इंक्रीज होती जा रही है, लेकिन कुमार दिखाई नहीं दे रहा जिसके साथ इसकी कास्ट लिखी हुई थी, वो क्यों दिखाई नहीं दे रही? क्योंकि फॉन्ट की विड्थ थोड़ी बढ़ रही है। क्या बढ़ रहा है? बढ़ रही है रो की हाइट। इसका मतलब यह है कि एम एस एक्सेल में जब भी हम जब भी हम क्या करेंगे, फॉन्ट के साइज को इंक्रीज करेंगे, रो की हाइट साथ में इंक्रीज होगी। अब फॉन्ट के साइज को इंक्रीज करने का पहला मेथड तो ये है कि आप इसको सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से अच्छी सी कोई हाइट जो आपको बढ़िया लगती है, यहाँ से अच्छी सी साइज जो आपको बढ़िया लगता है उसको आप सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम इस सारी रेंज को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ तक रेंज है, यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे तो ये देखिए ये इनकी विड्थ सेट हो गई है। विड्थ को सेट कैसे करते हैं, रो की हाइट को कैसे सेट करते हैं, इसके लिए भी मैंने लेक्चर आपको डिलीवर कर दिया हुआ है, आप उस लेक्चर को देख सकते हैं। तो देखिए इसकी रीडेबिलिटी कुछ अच्छी हुई जब से जब मैंने इसको चेंज किया। चलिए एक और चीज़ करके दिखाता हूँ आपको। इस रो को सिलेक्ट कर लें, ये तो हमारी हेडिंग वाली रो है, नीचे के नीचे डाटा है, ऊपर हेडिंग है, है ना। तो क्यों ना हेडिंग वाली रो के साइज को थोड़ा बड़ा रखा जाए। यहाँ पर जो मैक्सिमम साइज आप बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर कितना रखा हुआ है, 72 रखा हुआ है। साइज को बढ़ाने का एक और मेथड है, वो क्या है, इसको सिलेक्ट रहने दें, यहाँ पर क्लिक करें, साइज बढ़ना शुरू हो गया। ये देखो बढ़ता जा रहा है, मैं बार बार क्लिक करता जा रहा हूँ, यहाँ पर साइज आप बढ़ता हुआ देख भी सकते हैं। यहाँ से साइज डिक्रीज होता जा रहा है, ये देखिए।
अब ये साइज मैं क्या चाहता हूँ, मैं इससे बड़ा चाहता हूँ। ये 14 है, ये कितना है, ये भी 14 है। इसको सिलेक्ट कर लें, इसको हम 18 कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इसको 18 कर लिया। इससे दिक्कत क्या हुई, दिक्कत ये हुई कि कहीं कहीं पर जो डेटा था वो सेल की विड्थ से बाहर जाना शुरू हो गया। मैंने उस दिक्कत को दूर कर लिया। अभी मैं यहाँ पर नहीं पहुँचा, रैप, रैप टेक्स्ट से मैं इस प्रॉब्लम को भी ठीक कर दूंगा, लेकिन वो हम बाद में करेंगे, ठीक है। तो अभी मैंने क्या किया, मैंने इसको बड़ा कर लिया। अब मैं इसको बोल्ड करके देखूं, इस पूरी रो को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हेडिंग जो है बोल्ड करनी अच्छी रहती है, तो इसको आप बोल्ड करें ज़रा। ये देखिए हेडिंग मैंने बोल्ड कर दी है। बोल्ड से क्या होगा, आपको टेक्स्ट थोड़ा हुआ उभरा हुआ दिखाई देगा, पता लग जाएगा देख के ही कि ये रिकॉर्ड्स हैं और ये उन रिकॉर्ड्स की हेडिंग है, ठीक है जी। और हम इस पर क्या कर सकते हैं, और मैं इसको Italic कर सकता हूँ अगर आप चाहें तो। यहाँ पर आई पे क्लिक करें तो ये Italic हो जाएगा, ठीक। अगर आप इसको Underline करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दें तो ये Underline भी हो जाएगा। अब मान लीजिए मैंने इसको फिर से नॉर्मल टेक्स्ट कर दिया। देखिए Bold Italic Underline करने का एक मेथड तो ये है कि आप यहाँ पर क्लिक कर दें, ठीक है, बोल्ड पे क्लिक कर दें। दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड ये है कि आप कंट्रोल और बी को इकट्ठा प्रेस करेंगे तो ये बोल्ड हो जाएगा। इसी कंट्रोल और बी को आप दोबारा से प्रेस करेंगे ये बोल्ड नहीं रहेगा। ये टॉगल बटन्स हैं, क्लिक करने पर एक्शन परफॉर्म करते हैं, दोबारा क्लिक करने पर उसी एक्शन को रिवर्स भी कर देते हैं। जैसे कंट्रोल आई से ये Italic होगा, कंट्रोल आई से ही ये नॉन Italic हो जाएगा, कंट्रोल यू से ही Underline होगा, कंट्रोल यू को ही प्रेस करने पर ये Underline नहीं रहेगा। यही चीज़ यहाँ पर है, ये देखिए बोल्ड हो गया, बोल्ड नहीं रहा, आई पे क्लिक किया Italic हो गया, Italic नहीं रहा। अब इसको करने का एक और मेथड है, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको यहाँ पर यहाँ पर राइट क्लिक करना है और आप देखेंगे ऊपर मिनी टूल बार है। अब ये देखिए यहाँ पर आप बोल्ड पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप बोल्ड पे क्लिक करेंगे ना, नीचे जो शॉर्टकट मेन्यू था वो चला जाएगा। वो समझ जाएगा कि आप इस शॉर्टकट मेन्यू, आप शॉर्टकट मेन्यू का इस्तेमाल नहीं करना चाहते, आप मिनी टूल बार का इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो मिनी टूल बार रह जाएगा, शॉर्टकट मेन्यू जो है वो यहाँ से चला जाएगा। अब आपको ऊपर जाके यहाँ पर क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, आप मिनी टूल बार का इस्तेमाल ही कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए अब और क्या किया जा सकता है, मैं इसको फिर से सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर से सिलेक्ट करने के बाद अब मैंने बोल्ड करके दिखा दिया, Italic करके दिखा दिया, Underline करके दिखा दिया। यहाँ पर एक मुझे लाइन दिख रही है, यह है सिंगल अंडरलाइनिंग के लिए और यह है डबल अंडरलाइनिंग के लिए। तो आप यहाँ से इसको डबल Underline भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अब वो बॉक्स खोल के देखें ज़रा, इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही हम इस बॉक्स को ओपन करेंगे तो ये बॉक्स कुछ आपको देखने में इस तरह का लगता है। मुझे अभी कहाँ जाना है, फॉन्ट में, तो मैं यहाँ से भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये प्रीव्यू विंडो है, आप यहाँ से प्रीव्यू देख सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ दो ऑप्शंस एक्स्ट्रा हैं, एक तो रेगुलर, रेगुलर मतलब नॉर्मल टेक्स्ट, ना वो बोल्ड है ना वो Italic है, रेगुलर टेक्स्ट। Bold Italic पर वो बोल्ड भी होगा और Italic भी होगा। यहाँ पर आप इसका साइज वगैरह चेंज कर सकते हैं।
यहाँ पर आप Underline कर सकते हैं और Underline यहाँ पर चार प्रकार की दी गई है। ये चार तरह की Underline क्या होती है इसको हम आने वाले लेक्चर्स में समझेंगे। ये कलर्स के लिए है और ये है नॉर्मल फॉन्ट के लिए। नॉर्मल फॉन्ट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये एरियल, रेगुलर और टेन हो जाएगा। इसको ये नॉर्मल फॉन्ट मानता है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ भी चेंज करना चाहूँ तो चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, नॉर्मल फॉन्ट पे क्लिक करते ही ये इस तरह का हो जाता है। अगर आप ओके पे क्लिक कर देंगे तो जो आपने चेंजेस किए हैं वो चेंजेस यहाँ पर दिखाई देना स्टार्ट हो जाएंगे। अभी मैं यहाँ पर इसको कैंसिल पर क्लिक कर देता हूँ। तो एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने बोल्ड, Italic और Underline आपको करके दिखा दिया। और क्या करें, हम इसको भी बोल्ड कर लेते हैं क्योंकि रोल नंबर्स वगैरह हैं ये, इनको बोल्ड कर लेते हैं। देखिए मैं यहाँ पर इसको बोल्ड कर लेता हूँ। अब हम थोड़ा बहुत कलर चेंज करके देखते हैं। जैसे इस पर्टिकुलर रो का जो अगर कलर थोड़ा सा हम अच्छा ले लें तो कोई दिक्कत तो नहीं है उसमें। ये देखिए ये कलर अब बढ़िया लग रहा है। अगर मैं इसको भी कलर चेंज करना चाहूँ तो यहाँ से सिलेक्ट करके मैं इसका भी कलर जो है वो चेंज कर सकता हूँ। मैं इसको आ, इस कलर में रखता हूँ। ये देखिए, ठीक है, कॉम्बिनेशन आपको अच्छा लग रहा है, रीडेबिलिटी जो है वो इसकी इंक्रीज हो गई है। तो इस तरह से आप डेटा को बोल्ड, Italic और Underline कर सकते हैं, फॉन्ट के फेज को चेंज कर सकते हैं, साइज को इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर जब हम क्लिक करते हैं ना, यहाँ पर नो फिल, मोर कलर्स भी आता है। इसको मैं कल वाले लेक्चर में आपको करवाऊंगा कि बेसिकली ये थीम कलर्स क्या होते हैं, ये स्टैंडर्ड कलर्स क्या होते हैं, मोर कलर्स पे हम किस तरह से काम कर सकते हैं। अब एक और चीज़ आपको जो लास्ट में मुझे बतानी है वो ये है कि जब आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो इसकी लिमिट आपको 72 बताता है। ये बिल्कुल गलत है, 72 इसकी लिमिट है लास्ट इसके अकॉर्डिंग, लेकिन आप इससे भी ज़्यादा रख सकते हैं, अदरवाइज वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन आपको लिमिट का पता होना चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर फिफ्थ को के साइज़ को इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, यहाँ मैक्सिमम कितना है 72। अब मुझे 72 से बढ़ाना है तो मैं खुद टाइप कर कर यहाँ से पे 100 कर सकता हूँ। ये देखिए साइज़ इंक्रीज़ हो रहा है। यहाँ पर मैं 200 कर सकता हूँ, साइज़ इंक्रीज़ हो रहा है। यहाँ पर मैं 400 कर देता हूँ, साइज़ इंक्रीज़ हो रहा है। अब दिख इसलिए नहीं रहा क्योंकि मैं कॉलम की विड्थ थोड़ी बढ़ जाएगी, विड्थ बढ़ाएंगे तो हो सकता है मे बी आपको ये दिखाई देना शुरू हो जाए, जैसे अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब मैं इसको 500 कर देता हूँ, ठीक, एंटर प्रेस करें ज़रा, तो वो बोल रहा है कि साइज़ जो है 1 और 409 के बीच में होना चाहिए। मैंने आपको इसकी लिमिट भी बता दी। अब मान लीजिए मैं यहाँ पर इसका साइज़ 1 कर देता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ तो इसका साइज़ देखें कितना कम हो गया, नियर अबाउट दिखाई नहीं दे रहा। अब मैं इसका साइज़ 0 करता हूँ, जैसे ही 0 करूँगा साइज़ को ये मैसेज दे देगा कि भैया साइज़ 0 नहीं हो सकता। तो आप ओके पे क्लिक कर दें, ये यहाँ पे क्लिक करें और इसको वापस ऐसे ही कर दें। तो अभी मैंने आज के लेक्चर में आपको बोल्ड, Italic, Underline करना, डबल Underline करना, फॉन्ट के फेस के बारे में जानकारी की दी, साथ ही साथ आपको फॉर्मेटिंग के बारे में भी बताया कि किस किस वे से आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। कल मैं आपको और भी फॉर्मेटिंग के बारे में नई नई चीज़ें बताऊंगा।
आज के लेक्चर में इतना ही, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो इस लेक्चर को आप लाइक करें, कमेंट करें। कमेंट बहुत कम करते हैं ये आप, ठीक है, तो शेयर भी ज़रूर करें। मुझे लगता है शेयर भी कम ही करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन, ये डेटा, ये एम एस एक्सेल के लेक्चर्स पहुंच सकें, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thank you very much.